हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल विशू एकडमी आज हम लोग क्लाश 12 एकसरसाइज 7.3 कोशन नमबर 6 सोल्व करेंगे तो आए देखते हैं कोशन में क्या दिये हुआ है कोशन में दिये हुआ है साइन एकस साइन 2 IT इसकां इंतिग्रेशन निकालना चाहिए वी है आई हम इकोल तो इंतिग्रेशन ढ़े जाता है साइन 1 यह तो एकस और कर दो रखें है आप में लग जाता है इसका इंटीग्रेशन निकानुना है क्या दिया हुए सबसे कम कॉन साथ इसको छोड़के यहां पर यहां पर साइन एंटू साइन भी है यहां पर हम लोग एक फर्मूला लगाएंगे जो साइन एंटू साइन भी क्या होता है कोस क्योंकि यहां पर उन्मों को पहली मंट्रीप्लाइम है तो चेंज करने पर पाड़ेगा क्योंकि इंटीग्रेशन में नहीं पर नहीं हुए तो यहां पर दो मतलब जो एंगल बढ़ा हो यह सबसे छोटा इसको छोड़ देंगे यह साइन 2x और 3x में फर्मूला लगाएंगे तो 2x माइनस सबसे एक कोस एक क्या है 2x और 3x प्लस 3x अपान में 2 इसके जबाँ पर यह रखेंगे इसका वालू पूट करेंगे sin a into sin b का फर्मूला क्या होता है cos a minus b minus cos a plus b अपान में 2 इसके 2x को हम लो a मानेंगे और 3x को हम लो b मानेंगे तो यह देखते हैं i equal to integration sin x sin x और sin 2x sin 3x और sin 2x sin 3x प्लस 3x यह प्यक्या होगा 1 upon 2 cos 2x minus 3x minus cos 2x plus 3x इस bracket में होगा i into dx क्या होगा sin 2x minus 3x minus cos 2x plus 3x तो i equal to integration sin x यहां पहले 1 upon 2 constant यह तो बाहर लेंगे 1 upon 2 अब sin x और 2 में से 3 सब्टेट करेंगे क्या होगा minus 1 होगा और 2 में से 3 तो क्या होगा minus 1 होगा यहां पर क्या होगा cos minus x क्या होगा cos minus x यहां पर minus cos 2x plus 3x कितना होता है 5x plus cos 5x dx i equal to 1 upon 2 integration अब यहां पर cos minus x है इसमें क्या होता है क्या होगा cos x हो जाएगा sin x into cos x क्योंकि multiply करेंगे sin x में cos x से sin x में minus cos 5x से अब यहां क्या होगा minus sin x cos 5x dx माइन से अपरेट कर देंगे अब यहां क्योंकि अपरेट करते हैं तो i equal to 1 upon 2 integration sin x cos x sin x cos x dx minus 1 upon 2 integration sin x cos x x cos x dx क्या होगा i equal to i equal to 1 upon 2 sin x cos x dx minus 1 upon 2 sin x cos x 5x sin x cos 5x dx अब यहां पर 1 upon 2 इसलिए देंगे दोनों में से कमन लिये थे यहां पर इसलिए हम लोग 1 upon 2 दोनों साइड जाएगा दोनों साइड जाएगा अब यहां इसको हम लोग i1 मानेंगे इसको i1 मानेंगे इसको i1 मानेंगे इसको i2 मानेंगे पहले i क्या होता है i1 मानेंगे i1 मानेंगे i1 मानेंगे i2 को सालिक करेंगे i2 को सालिक करेंगे अब यहां पे अगर हम लोग 2 से मंटी प्लाई करदे तो एक फर्मूला बन जाएगा 2 sin x cos x यहां पे उपर नीचे अगर 2 से मंटी प्लाई करदे तो एक फर्मूला बन जाएगा किवके अगर a upon b है तो उपर नीचे 2 से मंटी प्लाई करेंगे तो 2 a upon 2 b equal to तो बरागणी होगा यहीं आएगा a upon b अच्छा इसमा अगर हम 2 से मंटी प्लाई करदे और 2 से डिवाइड करदे तो एक फर्मूला बन जाएगा 2 sin x into cos x dx कि उपर नीचे से मंटीप्लाई कर सकते है यही करेंगे i1 equal to 1 upon 2 integration 2 sin x cos x dx upon 2 क्या होगा i1 equal to 1 upon 4 integration 2 sin x cos x क्या होता है sin 2x dx क्या होगा sin 2x dx i1 equal to क्या है 1 upon 4 integration sin 2x dx अब इसका हम इंटीग्रेशन करेंगे क्या होगा sin x क्या होता है minus cos x cos x x कितना है 2x upon में जो एंगल है x से coefficient है वो upon में चला जाता है 2 plus c1 i1 क्या हो जाएगा minus 1 upon 8 minus 1 upon 8 cos 2x plus c1 क्या होगा i1 i1 क्या होगा minus 1 upon 8 cos 2x plus c1 अब i2 लिका लेंगे i2 क्या दिया होगा है i2 दिया होगा 1 upon 2 integration sin x cos 5x dx इसका integration क्या होगा 1 upon 2 integration sin a sin x cos 5x dx पी यहां टेक फर्मुला लगेगा sin a into sin b उसका क्या होगा sin a into sin b के फर्मुला क्या होता है sin a plus b plus sin a minus b upon में 2 वही फर्मुला यहां लगाएंगे जैसे कि i2 1 upon 2 integration इसका फर्मुला क्या होता है sin a इसको a मानेंगे इसको b मानेंगे इसका फर्मुला क्या होता है sin a a क्या है x plus b b क्या है 5x plus sin a a क्या है x minus b b sorry minus b to b क्या है 5x upon में 2 plus dx dx i2 equal to 1 upon 2 e i2 कितना आया 1 upon 2 constant है तो बाहर लेंगे common क्या होगा 1 upon 2 into 1 upon 2 क्या होगा 1 upon 4 integration यहां पे add हो जाएगा तो क्या होगा sin x plus 5x कितना होता है 6x क्या होगा sin 6x अच्छा है आपे minus हो जाएगा minus क्यूंकि यहां पे minus x minus 5x कितना होता है sin minus 4x मैं पहले ही बता चुका था कि जो sin के साथ minus हो तो बाहर आयता है sin minus sin 4x dx अब इसका integration क्या होगा i2 equal to sin 6x का क्या होगा sin 6 का क्या होगा sin 6 का क्या होगा minus cos minus cos 6x upon 6 यहां minus है cos 4x का क्या होगा minus sorry sin 4x का क्या होगा minus cos 4x upon 4 minus minus plus cos 4x upon 4 अब यहां पे 6 कैसा है क्यूंकि यहां पर integration करते हैं तो यह एंगल का एंगल जो से यह x का कॉपिशियन है 6 तो यह upon में चला जाबता है अब i1 में से i2 को minus कर देंगे तो i1 निकल जाएगा यह मीटाता हूं i1 किता दिया हो है minus 1 upon 8 cos 2x अब i2 किता दिया हो है 1 upon 4 तो यह पे क्या होगा minus 1 upon 4 minus cos 6x upon 6 plus cos 4x upon 4 plus c i1 upon 8 cos 2x minus 1 upon 4 minus cos 6x upon 6 plus cos 4x upon 4 plus c i1 upon i1 upon 4 i1 upon i1 upon 4 इवाएगा 2 upon 4 इवाएगा 1 upon 4 इवाएगा 1 upon 4 माइनस हुगा, cos 4x, upon 4, सांत में constant जोड जाए, इसको में सिर्या कर लेते हैं, i equal to 1 upon 4, plus में का है, cos 6x upon 6, यह बरा एंगल है, तो माइनस, cos 4x, upon 4, तो यह माइनस, 1 upon 2, cos 2x, यह आगया, answer, यह आगया, answer, अगर वीडियो समाज में आई, तो प्लीज सस्क्राइब, लाइप, शेर करना ना भूले, हाँ, अगर question doubt है, तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं,